कि व्रज में जो तुलसी वन है, वहाँ आज भी पूर्णिमा के दिन रात को रासलीलाएं होती है। आधुनिक सभ्यता, बौद्धिकता, हमारी वैज्ञानिक उपकरण और आज की भागदौड़ की ज़िंदगी में शायद हम इस पर विश्वास करें या न करें, लेकिन ये हकीकत है कि तुलसी वन में रासलीला होती है, क्योंकि जिनके जीवन में संगीत है वही सुर है। और सूरदास के पदों में जो मधुरता है और वही अपने दुखों को दूर करने के लिए बड़े मधुर ढंग से राग रागिनियों से वो पद गाते रहते थे। और उसी कारण कहते हैं, हमारे प्रभु अवगुण चित्त न धरो। कितनी बड़ी ये अपनी चरित्र की स्पष्ट बात कहने का प्रयास है। अक्सर हम लोग अपनी अच्छाइयों का वर्णन करते हैं, अपने दुर्गुण के बारे में कहने का हमें साहस नहीं होता। लेकिन कहा कि हे प्रभु, मेरे जो अवगुण है उन्हें माफ कर दो, मुझे चित्त की शांति दो। जब चित्त में शांति होगी तभी हम आपका आराधन कर पाएंगे। और इसी कारण प्रभु, संगीत और सुर, ये तीनों का समन्वय कृष्ण काव्य की एक अच्छी जड़ बन पाई है। जहाँ कृष्ण है वहाँ संगीत है, और जीवन को संगीत बनाने का एक दिव्य संदेश कृष्ण के चरित्र के माध्यम से हमें प्राप्त होता है। और इसी कारण श्रावण महीने में जब जन्माष्टमी आती है, रात के बारह बजे घंटी बजती है, नंद गैर आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। इतने सालों के बाद भी लोगों में एक उत्साह आ जाता है। संगीत समूह जीवन को एक अच्छा प्रेरक बल देता है। साथ में रहना है तो संगीत में रहना है, संगीत नहीं है तो जिंदगी बिल्कुल कोरे कागज़ की तरह है। संगीत से हमारा शरीर स्वस्थ होता है, हमारा मन स्वस्थ होता है, हम तनाव से मुक्त रहते हैं। और याद रखिए, यदि परमात्मा के पास जाना है तो आपको संगीत का आश्रय लेना ही पड़ेगा। चाहे वो मीरा के घुंघरू हो, चाहे कबीर के पद हो, या कबीर के तुही तुही वाली बात रही हो, या तुलसी के हमारे दोहा और चौपाई की बात रही हो, या फिर हनुमान चालीसा हो, या कृष्ण के पद हो, व्रजलीला हो, यमुना हो, कदम्ब हो, बंसीबट हो, मटकी हो, या फिर मक्खन की बात हो, आखिर वो सब संगीत के समायोजक साधन है। तो इस रूप में जहाँ संगीत है, वहाँ सुर है, और सुर नहीं है तो फिर ज़िंदगी में कुछ नहीं होता। और इसी दृष्टिकोण को सामने रखते हुए उस समय के सम्राट तानसेन ने एक चीज़ कही थी, एक बात लिखी थी कि उत्तम पद कवि गंग के, यदि पद में कोई श्रेष्ठ है तो कवि गंग के है। कविता के बलबीर, केशव अर्थ गंभीर के, सूर तीन गुण है धीर। जब तानसेन को ये बात कहनी पड़ी कि सुर में तीन गुण है, हम जानते हैं हमारे भीतर सत्व, रजस और तमस है, लेकिन तीनों का जब तक सामंजस्य है, संतुलन है, तभी हमारी ज़िंदगी में संगीत की शुरुआत होती है। इस देश में हम जानते हैं कि औरंगज़ेब को संगीत का दुश्मन माना गया है। आज भी कुछ लोग संगीत से परे हैं, उनके जीवन में समस्याएँ हैं। सुरसागर में कहा गया है कि यदि आपकी निजी समस्याओं का समाधान करना है तो आप संगीत की शरण में जाइए, बंसी की धुन सुनिए। और उसी को विद्यापति ने भी राधा कृष्ण के प्रसंग में बड़े संगीतात्मक रूप में चित्रण करते हुए लिखा है कि नंदक नंदन कदम्बक तरुतर धीरे धीरे मुरली बजाए। देखो, नंद का बेटा है नंदक, नंदन है, कदम के पेड़ के नीचे बैठा हुआ है और वो धीरे धीरे मुरली बजा रहा है। लेकिन हकीकत तो ये है कि वो राधा की प्रतीक्षा कर रहा है। वो राधा की प्रतीक्षा करता है, लेकिन आम जनता को परेशान नहीं करता। कितना बड़ा अच्छा चित्रण है जो समय दिया है। समय संकेत निकेतन बैसल, समय दिया है कि इस समय मैं आऊँगा, स्थल का एक इशारा किया है और उसके पैर के नीचे बैठे बैठे बीड़ी बीड़ी बोल पठाए। और व्रज से मथुरा की ओर जो लोग आते हैं जाते हैं, उन सबको बिना कोई संकोच बड़े निर्दोष भाव से वो पूछ रहे हैं, क्या तुमने राधा को देखा है?
जहाँ प्रेम है लेकिन इसमें संगीत नहीं है, सुर नहीं है तो कृष्ण के जीवन में सब कुछ अधूरापन है। इसीलिए लोग कहते हैं, पहले अपने आप को कृष्ण को समर्पित कर दो, अंदर जो कुछ बड़ा है उसे खाली कर दो, उसके बाद खुल जाओ और अंत में खिल जाओ। तो कृष्ण काव्य तब खिलता है कि भक्त अपने हृदय को शत प्रतिशत खाली करता है, अपनी दीनता को, अपने अवगुण को दूर करके खोल कर रख देता है और तभी कृष्ण के नाम पर श्री कृष्णम शरणम कहकर वो अपने आप खिल जाते हैं। तो ये हुई चौथी विशेषता कृष्ण काव्य की। नंबर पाँच पर जो है वो ब्रजभाषा की प्रधानता है। हम अच्छी तरह जानते हैं कि कृष्ण काव्य का जो क्षेत्र रहा है पूरा ब्रज प्रदेश है। ब्रजभाषा इतनी कोमल कांत पदावली है, सुर कोमल है, कृष्ण कोमल है, वहाँ सब कुछ अच्छा है, सहाँ सुंदर है, तो भाषा भी सुंदर ही होनी चाहिए। और इसी कारण हम ब्रज की भाषा को मुरली की तरह सुनने के लिए आदि हो गए हैं। और मुरली की बात सुनकर कहते थे, सुनरी सखी मुरली गोपाल ही, सुनरी सखी मुरली गोपाल ही, यद्यपि नंदलाल हो, नाना नाना भांति नचावती। तो नाच तब आता है जब हम अंदर से खुश होते हैं। परमात्मा ने ये शरीर हमें खुशी और आनंद के लिए दिया है। यदि आप में किसी की मुरली की धुन सुनकर या ढोल की तान सुनकर आप में थिरकन महसूस नहीं होती तो समझना कुछ कमी है। और ये सारा श्रेय ब्रजभाषा को गया हुआ है। और इसी कारण सूरदास को ये श्रेय पहुंचता है कि व्रज को साहित्यिक भाषा का यदि किसी ने रूप दिया है, सम्मान दिया है, उस पद पर आसीन किया है, तो ये काम केवल सूरदास ही कर सकते हैं, किसी और के बस की बात नहीं है। आगे की जो विशेषता है, सूरदास के जो पात्र है वो बड़े प्रतीकात्मक रूप लेकर आए हैं। बहुत कम पात्र है जो हमारे दिल को पकड़ के रखते हैं। खुद जो कृष्ण है वो लीला पुरुषोत्तम के रूप है, परमात्मा का रूप है, हमारे आम जनता का रूप है, करुणा सागर का रूप है, और साथ साथ जो राधा है वो माधुर्य का एक प्रतीक बनकर आई है। कहते कि राधा के बिना कृष्ण आधा है। जीवन में मधुरता नहीं है, तो लोगों के बीच में आपका जीना मुश्किल हो जाएगा। और इसलिए कहा है कि तोता मिर्ची खाता है, फिर भी मीठा मीठा बोलता है, जबकि लोग सब कुछ खाते हैं, मीठा बहुत कम बोलते हैं। और तभी ये कहना पड़ता है, अधरम मधुरम, अखिलम मधुरम, मधुराधिपति मधुरम। तो ये मधुर शब्द की धुन से जो हमारे पात्र आए हैं, उद्धव बुद्धि और तर्क को लेकर आया है। हमारे भीतर तर्क होता है, तर्क हमें संशय में डालता है और कहा गया है कि संशयात्मा विनिश्चति। यहाँ त्रिवेणी संगम है, कृष्ण, राधा और उद्धव। एक तरफ ज्ञान है, एक तरफ प्रेम है, एक तरफ बुद्धि है और एक तरफ हमारे हृदय की भावनाएं हैं। सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है गोपियों का कृष्ण विरह। यदि कृष्ण काव्य से राधा और गोपियों के विरह की बात को हम न छुए तो लगता है कि कृष्ण काव्य अपूर्ण माना जाएगा। गोपियों का कृष्ण का जो नाता है वो चिरंतन रहा है, सदैव के लिए रहा है, अटूट रहा है। और ये गोपी और कृष्ण का जो संबंध है वो सामूहिक चेतना को उजागर करता है। हमने सुना है कि कृष्ण की सोलह हजार रानियां थी, लेकिन वो सोलह हजार की जो संख्या है वो सामूहिक चेतना का प्रतीक है कि बिना एक दूसरे के मिले हम जीवन में सफल नहीं हो सकते हैं। और इसी कारण वही गोपियां जब यौवन की दहलीज पर आती है तो वात्सल्य भाव प्रेम में परिणत हो जाता है। देखो, मनोविज्ञान के रूप में हमारी जो परिवर्तन की जो सीमाएं हैं, पता ही नहीं चलता कि हम कब युवानी की दहलीज पर आ जाते हैं। और इसी कारण गोपियों का विरह कृष्ण काव्य का एक प्राण तत्व माना गया है। किसी किसी संप्रदाय में भक्त अपने आप को गोपी समझता है और भगवान ने ये जो जन्म दिया है, हमें जो दुख दर्द हो रहा है, आदि व्याधि से हम परेशान हो रहे हैं, तब हम गोपी भाव से कृष्ण के विरह को महसूस करते हैं और फिर ऊपर उठने के लिए भक्ति के रूप में हम आगे बढ़ सकते हैं। गोपियों के साथ साथ राधा और कृष्ण का विरह भी बड़ा ही महत्वपूर्ण है। और राधा कृष्ण का जो विरह है वो कृष्ण के रूप में वृषभानु कुमारी कहा है। और राधा का एक ही चित्र काफी होगा।
कि कृष्ण के विरह में राधा की क्या स्थिति है, देखिए आप। विरह है, तड़प रही है, आँखों से आँसू निकल रहे हैं, पूरी साड़ी भीग गई है, कई दिनों तक पहनी रखी है, वो साड़ी को धोती नहीं है। डर है कि जिस साड़ी के अंचल में कृष्ण के विरह की जो हमारी स्मृति है, तो साड़ी धोने से वो धुल जाएगी, हमारा संयोग टूट जाएगा, इसलिए आँखें नतमस्तक करके बैठी हुई है और उसकी स्थिति एक हारे हुए जुगारी जैसी हो गई है। न तो कृष्ण को छोड़ सकती है और न ही कृष्ण को मिल सकती है। और उसी चीज़ को हम बिहारी के संदर्भ में कहते हैं कि बिहारी की जो विरही नायिका है, उसके लिए एक दोहा बड़ा प्रचलित है। नायिका की मौत हो जाती है, कौवे आते हैं, शारा आते हैं, शरीर को नोचते हैं और तब उसकी आत्मा बोलती है, कागा सब कुछ खाइया चुन चुन खैया मांस, कागा सब कुछ खाइया चुन चुन खैया मांस, दो नैना मत खाइया मोहि पिया मिलन की आश। तो ये जो भावना है वो राधा कृष्ण के विरह के लिए पर्याप्त है। अब कृष्ण काव्य को समझना है तो कृष्ण के कुछ पदों का गान करना ही पड़ेगा। उनके गान के बिना हम कृष्ण भक्ति काव्य को पूर्ण नहीं कर सकते। तो पहला जो पद है वात्सल्य भाव का, वो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। कहते हैं कि गान के माध्यम से छात्र अध्यापक के बीच में एक आत्मीयता होती है, एक अच्छा संबंध स्थापित होता है और वहाँ पहुँचने के लिए हम ये ज़रूरी है। सूरदास है, कृष्ण है, भक्ति है और राग न हो, उसका गान न हो, तो फिर कुछ मन में खटकता है। तो लीजिए, ये पहला पद है। यशोदा मैया अपने कृष्ण को सुला रही है। किस प्रकार आज की माताएँ अपने बच्चों को सुनाती है, उसे हम याद कर सकते हैं। जशोदा हरी पालने झुलावे, हलरावे दुलराई मलहावे, हलरावे दुलराई मलहावे, जोई छोई कछु गावे। मेरे लाल को आई दरिया मेरे लाल को आई दरिया काहे न आनी सुलावे। तू काहे नहीं बेगी आवे, तू काहे नहीं बेगी आवे, तू काहे नहीं बेगी आवे, तो के कान बुलावे, जशोदा झुलावे। हलल हाला हलल हाला हलल हाला हलल हाला। तो ये है यशोदा का वात्सल्य वर्णन। लेकिन दूसरा जो पद है, जो शास्त्रीय संगीत के रूप में, ठुमक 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 हरि आए। ठुमक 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 हरि आए। मोहे चरण पखावन, मोहे आँसू लुछावन आए। नंदक नंदन कदम्बक तरु तर, नंदन नंदक कदम्बक तरु तर, धीरे धीरे मुरली बजाए। समय संकेत निकेतन बैसल, समय संकेत निकेतन बैसल, बेरी बेरी बेल पठाए। ठुमक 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 हरि आए आए आए। और अंत में दूसरा एक पद जो है, जो हमारे दिल को, हमारे मन को, हमारी भावनाओं को बिल्कुल झकझोर के रहता।